हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sleepy Classes में। तो आज के Pre-Mix में हम पांच क्वेश्चन जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो हैं आपके साइंस एंड टेक से रिलेटेड। आज आपको टॉपिक्स का नाम पहले ही दे दिया गया है। तो पहला क्वेश्चन जैसे कि आप देख ही चुके हैं, शुरुआत करेंगे हम न्यू शेपर्ड से रिलेटेड क्वेश्चन पर। तो तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं आपको रिलेटेड टू न्यू शेपर्ड, आपने ज़रूर उसका न्यूज़ में सुना होगा इसके बारे में, और आपको बताना है कि कौन कौन सी यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट्स हैं। ठीक है जी, आइए देखते हैं पहली स्टेटमेंट को। कह रहे हैं कि आपका एक रॉकेट सिस्टम है जो कि मेंट बेसिकली बनाया गया है ताकि आपके टूरिस्ट को अब स्पेस में ले जाया जा सके। तो स्पेस की मोनेटाइजेशन की बात हो रही है। सेकंड में कह रहे हैं इसके नामकरण के बारे में कि ये नाम रखा गया after the astronaut Alan Shepard. और थर्ड स्टेटमेंट में कह रहे हैं इसकी लॉन्चिंग के बारे में कि ये स्पेसएक्स द्वारा यहाँ पर लॉन्च की जाएगी। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, काफ़ी बार आपका न्यूज़ में आ रहा है इससे रिलेटेड कुछ ना कुछ कंटेंट। आई होप आपने इसको कवर किया हो। तो करेक्टली मार्क कीजिए इस क्वेश्चन को, फिर हम डिस्कस करते हैं इससे रिलेटेड जितनी भी आपकी रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन है। तो जैसे कि न्यू शेपर्ड आपका एक स्पेस प्रोग्राम ही एक तरीके का एक रॉकेट सिस्टम यहाँ पर तैयार किया गया है कि अब टूरिस्ट आपके स्पेस में भी जा सकते हैं। तो पहली स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल करेक्ट है। और सेकंड में भी जो इसके नामकरण की बात की गई है तो करेक्टली बताया गया है कि एलन शेपर्ड नाम के एक एस्ट्रोनॉट थे, उनके नाम पर ही इसका नाम रखा गया है। जो थर्ड स्टेटमेंट में बात हो रही है स्पेसएक्स के बारे में, तो ये आपका स्पेसएक्स द्वारा लॉन्च नहीं किया जाएगा, ये ब्लू ओरिजिन द्वारा लॉन्च किया जाएगा जो कि अमेजॉन की ही एक सब्सिडरी कंपनी है, स्पेस कंपनी है। ठीक है जी, तो पहली दो स्टेटमेंट्स करेक्ट थी, तो उसी के आधार पर यहाँ पर ए ऑप्शन आपकी करेक्ट ऑप्शन है। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था। तो जैसे कि अगर हम बात करें कि इसमें क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि आपको पता होनी ज़रूरी है, तो ये है एक बात कार्मन लाइन के बारे में कि बेसिकली जो टूरिस्ट रहेंगे उन्हें कार्मन लाइन यहाँ पर क्रॉस की जाएगी उनके द्वारा, कि ये एक तरीके की बाउंड्री है between the earth atmosphere and the outer space, और ये आपकी बाउंड्री आती है hundred kilometres above the earth. तो यहाँ पर टूरिस्ट आपकी इस लाइन को क्रॉस करते हुए स्पेस में जाएंगे और वहाँ पर माइक्रोग्रेविटी को एक्सपीरियंस करेंगे। तो इससे रिलेटेड जो एक प्लान रखा गया है किस तरीके से कैरी आउट किया जाएगा उसे एक बार देख लेते हैं। तो बेसिकली इस तरीके से आपकी न्यू शेपर्ड की लिफ्ट ऑफ की जाएगी, ये इस पॉइंट पर आके उसका सेपरेशन हो जाएगा। फिर आपकी जो कैप्सूल फ्री फ्लाइट होगी वो कार्मन लाइन को क्रॉस करती हुई जितने भी उसमें टूरिस्ट रहेंगे वहां पर माइक्रो ग्रेविटी एक्सपीरियंस करेंगे, जिस चीज़ के उन्होंने पैसे दिए हैं वो वहां पर वसूलने की कोशिश की जाएगी। फिर उसके बाद जो आपकी ये मिसाइल सिस्टम रहेगा ये दोबारा से आपका अर्थ पर लैंड कर जाएगा और जो आपकी कैप्सूल रहेगी वो by the means of parachutes earth पर लैंड कर जाएगी। ठीक है जी, तो इससे रिलेटेड काफ़ी ऑक्शनिंग चल रही है, काफ़ी ऐसे इंटरेस्टेड हम कह सकते हैं टूरिस्ट हैं जो कि इस चीज़ को एक्सपीरियंस करना चाहते हैं, तो काफ़ी बिडिंग्स भी हो रही हैं। तो अब देखते हैं किस तरीके से इस हम इस पूरे सिस्टम को कैरी आउट किया जाता है। ठीक है जी, तो इस तरीके के जो पॉइंट्स रहते हैं आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहते हैं कि जो उसमें साइंटिफिक चीज़ें हैं वो आपको पता होनी ज़रूरी हैं। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था।
सेकंड क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बात हो रही है कोविड नाइन्टीन वेरिएंट्स के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है, काफ़ी बार हमारा डिस्कस भी हो चुका है। पिछले ही दिन आपका जो डेली न्यूज़ डिस्कशन था उसमें डिटेल में टॉपिक आपका डिस्कस किया गया था। दो स्टेटमेंट्स यहाँ पर दी गई हैं, पूछा जा रहा है इनमें से कौन कौन सी इनकरेक्ट है। आप ध्यान रखिएगा इन चीज़ों का, करेक्ट इनकरेक्ट का आपको आता हुआ क्वेश्चन भी अगर आप इसको ढंग से नहीं देखेंगे वहाँ पर गलत हो सकता है। पहली स्टेटमेंट देखते हैं, कह रहे हैं जो आपके अल्फा वेरिएंट है उसके जो अर्लीस्ट सैंपल्स थे वो डॉक्यूमेंट किए गए थे साउथ अफ्रीका में। और सेकंड स्टेटमेंट में कह रहे हैं जो आपके वेरिएंट्स ऑफ इंटरेस्ट हैं वो उस तरीके के वेरिएंट्स रहेंगे जो कि वेरिएंट ऑफ कंसर्न की डेफिनेशन तो मीट करेंगे ही, साथ के साथ वहाँ पर एक ट्रांसमिबिलिटी की जो इंक्रीज पाई जाएगी वो डेमोन्स्ट्रेट भी की जाएगी उस वेरिएंट द्वारा कि वहाँ पर वो बहुत ज़्यादा ट्रांसमिट भी हो रहा है। तो दो स्टेटमेंट्स हैं, थोड़ा सोचिए इसके बारे में। अगर आपने पढ़ा है इसके बारे में तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो अभी हम इस क्वेश्चन को सॉल्व भी करेंगे। ठीक है जी, वीडियो पॉज करके करेक्टली मार्क कीजिए, फिर हम डिस्कस करते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर बात हो रही है कोविड नाइन्टीन वेरिएंट्स के बारे में, तो अब डब्ल्यू एच ओ ने क्या किया है कि जिस तरीके से आपके टॉर्नेडोज, साइक्लोन्स हो गए, उनका नामकरण किया जाता था, तो वैसे ही अब आपके कोविड नाइन्टीन वेरिएंट्स का भी नामकरण किया जा रहा है और वैसे ही आपके अल्फा, बीटा, गामा, तो ये सभी नाम यहाँ पर रखे गए हैं। तो जो पहली स्टेटमेंट में बात हो रही है कि जो आपका अल्फा वेरिएंट है उसके जो अर्लीस्ट सैंपल्स थे वो साउथ अफ्रीका में डॉक्यूमेंट किए गए थे, तो ये स्टेटमेंट आपकी बेसिकली गलत है, ये आपके यूके में किए गए थे। ठीक है जी, और उसी को अल्फा वेरिएंट का नाम वहाँ पर दिया गया है। सेकंड में बात हो रही है वेरिएंट्स ऑफ इंटरेस्ट के बारे में। ठीक है जी, तो अगर हम बात करें एक्सप्लेनेशन में देख लेते हैं यहाँ पर कि आपके तीन तरीके से इसे कैटेगराइज किया गया है। ये कल हमारे जो डेली न्यूज़ डिस्कशन का लेक्चर था उसमें भी डिटेल में डिस्कस हुआ है, आप वहाँ पे जाके भी देख सकते हैं। तो वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट हम शॉर्ट में यहाँ पर बात करेंगे, फिर आपका वेरिएंट ऑफ कंसर्न आता है और वेरिएंट ऑफ हाई कॉन्सिक्वेंस आता है। तो बेसिकली जो आपका वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट क्या रहेगा, जिसे रिसेंटली ही डिस्कवर किया गया है, या हम कह सकते हैं जिसको रिसेंटली ही जिसके बारे में पता लगा है। ठीक है जी, तो उससे रिलेटेड रिसर्च की जाएगी, उसके बारे में कहा जाएगा कि ये इस तरीके से आपका फैल सकता है, तो ये आपका वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट की कैटेगरी में आएगा कि अभी इतना फैला नहीं है, कुछ ही केसेस हैं यहाँ पर। फिर आता है वेरिएंट ऑफ कंसर्न, तो उसमें क्या होगा कि आपका वेरिएंट ऑफ कंसर्न में कब उसे कैटेगराइज किया जाएगा, जब उसकी काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर ट्रांसमिशन हो चुका है कि जितनी भी हमारी वैक्सीन्स हैं या हमारी जितनी भी ट्रीटमेंट्स हैं वो उस तरीके से काम नहीं कर रही हैं जैसे वो करनी चाहिए थी। फिर आती है आपकी वेरिएंट ऑफ हाई कॉन्सिक्वेंस, तो ये कब आ जाएगा, ये इससे अगली स्टेज है कि ये आपका इस तरीके से फैल चुका है कि जितना भी हमारा हेल्थ केयर सिस्टम है वो वहाँ पर फेल हो गया है, हमारी वैक्सीन उसके अगेंस्ट काम नहीं कर पा रही हैं, वो इतना म्यूटेट हो गया है कि जो हमारी बॉडी की एंटीबॉडीज़ हैं वो उसे डिफीट नहीं कर पा रही हैं और उसकी वजह से काफ़ी लॉस ऑफ लाइफ हो रहा है। ठीक है जी, तो यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप ये आपका बढ़ता जाता है। तो जैसे कि आपकी पिछली स्टेटमेंट में बात हो रही थी कि वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट के बारे में कि आपकी ये वो हैं जो कि मीट करेंगे वेरिएंट ऑफ कंसर्न की डेफिनेशन और साथ में उसमें ट्रांसमिबिलिटी इंक्रीज पाई जाएगी, तो ये स्टेटमेंट आपकी उसके आधार पर गलत है। बेसिकली आपकी वेरिएंट ऑफ कंसर्न की ये स्टेटमेंट रहेगी कि बेसिक कि वो आपकी मीट करेगी definition of variant of interest, कि जो आपकी वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट की डेफिनेशन रहेगी उसको तो मीट करेगी, बट साथ साथ उसमें ट्रांसमिबिलिटी भी इंक्रीज पाई जाएगी कि वहाँ पर आपके नंबर ऑफ जो केसेस रहेंगे वो बढ़ते जाएंगे इस वेरिएंट से रिलेटेड। ठीक है जी, तो बेसिक सा क्वेश्चन था और उसी के आधार पर आपकी यहाँ पर दोनों स्टेटमेंट्स इनकरेक्ट हैं, तो सी ऑप्शन यहाँ पर आपकी करेक्ट ऑप्शन है। जैसे कि हमने तीन लेवल्स के बारे में तो बात कर ही ली, फिर हम बात करें जो आपके currently designated variants of interest हैं कौन कौन से हैं, एला, आयोटा, कापा, लाम्डा, तो कौन कौन से रीजन से ये आ रहे हैं उनके बारे में भी यहाँ पर बताया गया है। अर्लीस्ट डॉक्यूमेंटेड सैंपल्स आपके कहाँ से पकड़े गए थे इसके। फिर अगर हम बात करें डेजिग्नेटेड वेरिएंट्स ऑफ कंसर्न, तो उसमें भी आपके अल्फा, बीटा, गामा और डेल्टा के बारे में बात हो रही है, तो इनसे भी रिलेटेड कौन कौन से रीजन में सबसे पहले इसके सैंपल्स पाए गए थे, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जा सकता है, आपको मैच द फॉलोइंग की फॉर्म में भी पूछा जा सकता है, स्टेटमेंट के तौर से भी पूछा जा सकता है। तो ये कुछ कुछ जो इन्फॉर्मेशन है जो कि फैक्चुअल नेचर की इन्फॉर्मेशन है उसे अपने नोट्स में ज़रूर कंपाइल कीजिए। इस साल का जो पेपर है काफ़ी आपकी आप एक्सपेक्टेशंस रख सकते हैं, कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चंस हो सकते हैं उसमें। ठीक है जी, आपके हर एक सेगमेंट में whether it is polity, geography, science and tech, environment, तो काफ़ी आपके हर एक सेगमेंट को ही आपका कोविड नाइन्टीन कवर करता है। तो कोशिश कीजिए इससे रिलेटेड जितनी भी रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन है उसे अपने नोट्स में ज़रूर कंपाइल कीजिए। अगर आपके prelims में नहीं पूछे जाएंगे तो मेंस में तो ज़रूर ही पूछे जाएंगे। ठीक है जी, तो इस तरीके की जितनी भी इंफॉर्मेशन रहती है वो सारे ही तरीके से आपके लिए दोनों prelims और मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है। सिंपल सा क्वेश्चन था, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो यहाँ बात हो रही है कि रिसेंटली ही एक स्पेसक्राफ्ट ने डिटेक्ट किया है unusually high concentration of methane along with carbon dioxide and dihydrogen. ये आपके किसी एक प्लैनेट के मून्स में पाया गया है जब वो पास करता, जब वो पास कर रहा था, जब वो फ्लाई कर रहा था थ्रू देयर प्लूम्स। ठीक है जी, तो यहाँ पर आपसे डायरेक्टली पूछा जा रहा है कि कौन सा वो स्पेसक्राफ्ट था और कौन से प्लैनेट की यहाँ पर बात हो रही है। चार ऑप्शंस आपको दी गई हैं। पहले में बात हो रही है New Horizons, Saturn, Cassini spacecraft, Jupiter planet. New Horizons दोबारा आप स्पेसक्राफ्ट के बारे में बात हो रही है और जुपिटर प्लैनेट के बारे में यहाँ पर बात हो रही है, और लास्ट ऑप्शन में कह रहे हैं कसीनी आपका स्पेसक्राफ्ट है और सैटर्न आपका वो प्लैनेट है जिसके बारे में इस स्टेटमेंट में बात हो रही है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, कुछ ही दिन पहले आपका ये न्यूज़ में आया था, थोड़ा सोचिए इसके बारे में और करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर मार्क कीजिए। तो यहाँ पर आपकी करेक्ट ऑप्शन है कसीनी, कि कसीनी स्पेसक्राफ्ट में सैटर्न के मून्स में ये जो मीथेन की कॉन्सेंट्रेशन है उसे वहाँ पर डिटेक्ट किया है। तो बेसिकली जो नासा द्वारा ये लॉन्च किया गया था आपका कसीनी स्पेसक्राफ्ट, तो इन्होंने ही वहाँ पर ये जो आपकी मीथेन उसके साथ कार्बन डाइऑक्साइड और डाईहाइड्रोजन इनकी कंसंट्रेशन को वहाँ पर डिटेक्ट किया है जब वो पास कर रहा था थ्रू द plumes of the moons of the Saturn. ठीक है जी, तो इसमें जो आपका एक टाइटन करके मून है सैटर्न का, तो वहाँ पर स्पेसक्राफ्ट ने क्या पाया है कि मीथेन वहाँ एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है। ठीक है जी, फिर आपका एनकेलेडस है, फिर वहाँ पर आपके लिक्विड जो ओशियन है उसमें आपकी जो प्लूम्स इरप्ट हो रही हैं उसमें जो आपका गैस और वाटर की कंसंट्रेशन पाई गई है। तो इसमें जो हमारी इंटरनेशनल रिसर्च टीम रहेगी उन वो यूज़ करेंगे यहाँ पे नए स्टेटिस्टिकल मेथड्स की समझ सकें कि किस तरीके से वहाँ पर मीथेन प्रेजेंट है, कैसे उसकी प्रोडक्शन हो रही है। तो अब इसमें देखना ये है कि जो डिटेक्शन तो की गई है बट अब उसे हम प्रूव कर सकते हैं नहीं। ठीक है जी, तो इस तरीके के जितने भी स्पेस एक्सप्लोरेशन के आपके टॉपिक्स रहते हैं कि कौन कौन से सैटेलाइट द्वारा क्या क्या वहाँ पर डिस्कवरी की गई या क्या क्या चीज़ें डिटेक्ट की गई, वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है prelims पॉइंट ऑफ व्यू से। आपको क्वेश्चन कभी भी डायरेक्टली पूछ लिया जाता है। अगर आप UPSC के अलावा बाकी एग्जाम्स की भी तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ पर भी आपने देखा होगा कि डायरेक्टली इस तरीके के straight forward fact based question पूछ लिए जाते हैं। ठीक है जी, तो ये बेसिक डिटेल्स थी इस टॉपिक से रिलेटेड। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ बात हो रही है लिडार टेक्नोलॉजी के बारे में। अब काफ़ी बार ये आपका टॉपिक हमारे लेक्चर्स हो गए, टू मिनट सीरीज होगी, वहाँ पर कवर हुआ है, तो बहुत ईजी है आपके लिए यहाँ पर इसे सॉल्व करना। वो पूछ रहे हैं कि जो आपकी लिडार टेक्नोलॉजी है वो इनमें से तीन जो एप्लीकेशंस यहाँ पर दी है इनमें से किस किस में यूज़ हो सकती है। पहले में कह रहा है ऑटोनॉमस ड्राइविंग, सेकंड में कह रहा है monitoring of the flood plains and third में कह रहा है डिटेक्ट पॉल्यूटेंट पार्टिकल्स। तीन ऑप्शंस दी गई हैं, उससे रिलेटेड आपको चार कोड्स प्रोवाइड किए गए हैं, जिसमें पहली ऑप्शन में वन ओनली, सेकंड ऑप्शन में one and two only, third option में टू एंड थ्री ओनली और लास्ट ऑप्शन में आपकी वन टू एंड थ्री के बारे में बात हो रही है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, थोड़ा सोचिए इसके बारे में किस तरीके से आपकी लिडार टेक्नोलॉजी काम करती है, क्या उसकी एप्लीकेशंस हैं। आप बहुत ईजिली इस क्वेश्चन को यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है जी, वीडियो पॉज करके करेक्टली क्वेश्चन मार्क कीजिए, फिर हम डिस्कस करते हैं। तो बेसिकली जो आपकी लिडार टेक्नोलॉजी है, तो लिडार में मतलब आपका क्या है कि यहाँ पर आपकी लाइट भी यूज़ हो रही है और रेडार भी यूज़ हो रहा है। ठीक है जी, तो दोनों का ही यहाँ पर मिश्रण किया गया है और लिडार टेक्नोलॉजी बेसिकली यहाँ पर बनाई गई है। तो यहाँ पर अगर हम देखें कि आपकी ऑटोनॉमस ड्राइविंग होगी, monitoring of the flood plains हो गए, डिटेक्ट पॉल्यूटेंट पार्टिकल्स हो गए, तो तीनों में ही इसका पूरा एप्लीकेशन लगाया जाता है और उसी के आधार पर जो आपकी लास्ट ऑप्शन है वन टू एंड थ्री वो यहाँ पर करेक्ट है। आइए एक्सप्लेनेशन में थोड़ा इस टॉपिक को समझने की कोशिश करते हैं। तो बेसिकली लिडार जो टेक्नोलॉजी है एक मेथड है यहाँ पर ताकि हमारे डिस्टेंसेज हम मेजर कर सकें by illuminating the target with the laser light, कि लेजर लाइट का यहाँ पर यूज़ किया जा रहा है और जो रिफ्लेक्शन रहेगी, जो सेंसर उसे वहाँ पर कैच करेगा, उसको मेजर करते हुए हम उसके डिस्टेंस को वहाँ पर बता सकते हैं। अब वहाँ डिस्टेंस हमें पता लग गया तो वहाँ पर हम उससे रिलेटेड जो भी आपका थ्री डी इमेजिंग रहेगी या थ्री डी रिप्रेजेंटेशन रहेगी तो वो भी तैयार की जा सकती है। तो ये आपका टेरेस्ट्रियल भी इसकी एप्लीकेशन है, एयरबॉर्न भी है और मोबाइल एप्लीकेशंस भी है। तो बेसिकली अगर हम इसे समझने की कोशिश करें कि जैसे हमने बोला ऑटोमोबाइल आपके जो अब सेल्फ ड्राइविंग की जो ऑप्शंस आजकल चल रही हैं, टेस्ला काफ़ी ज़्यादा इस पर काम भी कर रहा है, तो आपके इस तरीके से जो जो भी व्हीकल रहेगा उसके ऊपर ये इस तरीके का आपका लिडार से रिलेटेड सेंसर वहाँ पर लगाया जाएगा, जो कि आसपास के जो भी उसका एनवायरनमेंट रहेगा उसे वहाँ पर कैप्चर करने की कोशिश रहेगा कि हर एक जो ऑब्जेक्ट है उसकी क्या पोजीशन है, और वो थ्री डी रिप्रेजेंटेशन तैयार करते हुए वहाँ पर अपना जो उसका पाथ होगा वो डिसाइड करेगा कि उसे आगे बढ़ना है या रुकना है। तो यहाँ पर टोटली ही सेंसर्स का यूज़ किया जा रहा है, लेज़र लाइट का यूज़ किया जा रहा है, ठीक है जी। फिर जैसे कि अगर इन्होंने बात की कि आपके जितने भी हम कहें कि ज्योग्राफी से रिलेटेड क्या एप्लीकेशंस हैं, तो आपके अगर एयरबॉर्न आपकी लिडार टेक्नोलॉजी होगी तो वैसे ही जैसे कि हमने देखा कि अगर ग्राउंड में आपकी कार के ऊपर इस टेक्नोलॉजी को माउंट किया जाता है और वो आसपास का एनवायरनमेंट को जो भी वहाँ पर ऑब्जेक्ट्स रहेंगी उन्हें वहाँ पर प्रोजेक्ट करने की कोशिश करेगा, तो वैसे ही अगर उसको एयरबॉर्न कर दिया जाए तो वहाँ से भी वो लेज़र लाइट नीचे एमिट करेगा, देखेगा किस तरीके से वो रिफ्लेक्ट बैक कर रही है, सेंसर उसे वहाँ पर कैच करने की कोशिश करेगा, उसके आधार पर वहाँ पर डिस्टेंस कैप्चर किया जाएगा और उसी से ही वहाँ पर थ्री डी रिप्रेजेंटेशन तैयार की जाएगी। तो जितने भी आपके फ्लड प्लेन्स हैं उन्हें भी ये कैप्चर करने में सक्षम रहेगा, ठीक है जी। फिर बात आती है आपके पॉल्यूशन से रिलेटेड कि जो आपके पॉल्यूटेंट्स रहेंगे, तो जो लिडार की जो वेवलेंथ रहती है वो शॉर्टर रहती है, ठीक है जी। ये ऑपरेट करती है आपकी अल्ट्रावायलेट विजिबल रीजन या फिर नियर इंफ्रारेड में, तो ये काफ़ी हेल्प करती है कि जो इसके सेम साइज के जो पार्टिकल्स रहेंगे, ठीक है जी, या फिर जो वेवलेंथ से ज़्यादा जिनकी साइज़ रहेगी वो उसे यहाँ पर कैप्चर कर सकता है, ठीक है जी, उसकी वहाँ पर इमेजिंग तैयार कर सकता है। तो इसी के चलते जो आपकी लिडार टेक्नोलॉजी है डिटेक्ट कर सकती है पॉल्यूटेंट पार्टिकल्स जो कि आपके कार्बन डाइऑक्साइड के हैं, सल्फर डाइऑक्साइड के हैं और मीथेन के हैं, ठीक है जी। तो इसके चलते क्या होगा कि जितने भी रिसर्चर्स रहेंगे उनको यहाँ पर काफ़ी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जा सकती है कि किस तरीके से आपकी जो पॉल्यूटेंट की डेंसिटी है किसी पर्टिकुलर एरिया में या फिर किसी पर्टिकुलर रीजन में वो वहाँ पर वहाँ पर प्रेजेंट है, ठीक है जी। अगर वो चीज़ उन्हें पता लग जाएगी तो वहाँ पर better planning of the city हो सकती है कि वहाँ पर उस तरीके के मेजर्स लिए जाएंगे कि इस तरह की कंसंट्रेशंस को नॉर्मलाइज किया जा सके। तो ये बेसिक बेसिक सी एप्लीकेशंस है लिडार टेक्नोलॉजी की। इस तरीके की जितनी भी आपकी टेक्नोलॉजीज रहती हैं, ठीक है जी, उनसे रिलेटेड जितनी भी आपकी एप्लीकेशंस हैं आपके prelims पॉइंट ऑफ व्यू से तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ही, बट साथ के साथ आपके मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है कि आप वहाँ पर आपको डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा सकता है कि आप एप्लीकेशंस के बारे में बताइए किस तरीके से इंडिया आपकी लिडार टेक्नोलॉजी को यूज़ कर रहा है। तो जितना आप करंट अफेयर्स के साथ जुड़े रहेंगे उतना ही आप अपना आंसर वहाँ पर बेहतर लिख सकते हैं। तो काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन था। तो आज का लास्ट क्वेश्चन दोबारा से बेसिक साइंस का क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि यहाँ पर अगर आपको चार चीज़ें दी गई हैं, neutrons, protons, nucleus and electrons, तो यहाँ पर ये बहुत ही सिंपल चीज़ पूछ रहे हैं कि इनमें से कौन सी आपकी एक कैटेगरी है जो कि जनरली अफेक्ट होगी अगर किसी भी तरीके का केमिकल चेंज होगा, ठीक है जी। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, थोड़ा सोचिए, बेसिक साइंस को अपना यूज़ कीजिए जो कि आप बचपन में स्कूल में पढ़ते थे, आप बहुत ईजिली इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं।
तो यहाँ पर आपकी करेक्ट ऑप्शन है इलेक्ट्रॉन्स। तो जैसे कि आपको पता ही है एटम का स्ट्रक्चर कि आपका उसमें इलेक्ट्रॉन रहता है, प्रोटॉन रहता है, न्यूट्रॉन रहता है। तो ये तो रहा एटम भाई साहब का न्यूक्लियस, ठीक है, जिसके अंदर आपका प्रोटॉन और न्यूट्रॉन रहेगा। फिर उसके अराउंड जो आपके इलेक्ट्रॉन्स रहेंगे उस तरीके से मूव करेंगे अलग अलग शेल्स में, जैसे कि हम पढ़ते थे एस शेल होगी, पी सेल होगी। तो जब भी आपका केमिकल चेंज होगा, जैसे कि अगर हम बहुत ही सिंपल सा एग्जांपल लें कि आपने नमक पानी में घोला, तो वहाँ पर एक केमिकल रिएक्शन होगा जिसके चलते आपका एच सी एल एक्वस और एन ए ओ एच एक्वस वहाँ पर तैयार होगा। तो वहाँ पर क्या होगा, आपका इलेक्ट्रॉन्स का ही खेल है कि आपके इलेक्ट्रॉन्स ही वहाँ पर ट्रांसफ़र कर रहे हैं और नए बॉन्ड्स वहाँ पर क्रिएट कर रहे हैं। इसमें आपके प्रोटॉन्स या हम कह सकते हैं न्यूट्रॉन्स और न्यूक्लियस का कोई एज सच रोल नहीं रहेगा। तो I hope आपको ये बेसिक सी चीज़ पता हो। UPSC काफ़ी बार आपके इस तरीके के सिंपल कॉन्सेप्ट से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो आपकी जो बेसिक साइंस है ये बिल्कुल आपकी टू द पॉइंट होनी ज़रूरी है, क्योंकि यही क्वेश्चंस आपके वहाँ पर ऐसे क्वेश्चंस साबित होते हैं जिसके चलते आप अपनी कट ऑफ क्लियर कर सकते हैं। ठीक है जी, तो काफ़ी सिंपल थे आज के पांच क्वेश्चंस। आई होप आपने से सभी ने अच्छे से अटेम्प्ट किया हो। जो भी आपका स्कोर रहा हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिए। और जैसे कि हमने एनवायरनमेंट वाले लेक्चर में भी बात की थी कि आपको लगता है कि और ज़्यादा क्वेश्चंस किसी पर्टिकुलर सेगमेंट से हमें और डिस्कस करने चाहिए, जैसे कि आपका डिफेंस हो गया, ठीक है जी, फिर आपका एआई हो गया, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिए, हम उस तरह के क्वेश्चंस आपके लिए ज़रूर लेके आएंगे। तो जाते जाते एक पीस ऑफ इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए कि हमारे बैच फोर के कोर्सेज लॉन्च कर दिए गए हैं। चार कोर्सेज लॉन्च किए गए हैं। पहला है आपका prelims कम मेंस जो कि आपका जीएस के लिए है, जिसमें आपकी दोनों ही आंसर इवैल्यूएशन और विदाउट आंसर इवैल्यूएशन में प्रेजेंट है। वैसे ही आपका Sociology Optional का कोर्स भी है, पीएसआईआर का कोर्स भी लॉन्च किया गया है, एसए का कोर्स भी यहाँ पर लॉन्च किया गया है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेंस के लिए। ठीक है जी, एनरोलमेंट सभी की शुरू हो चुकी है, थर्टी फर्स्ट जुलाई आपकी लास्ट डेट है। सेकेंड अगस्त से ही आपके कोर्सेज शुरू हो जाएंगे, इसमें क्लासेज आपकी कंडक्ट होनी शुरू हो जाएगी। तो अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हो या आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए हो इन कोर्सेज से रिलेटेड, तो आप हमारी वेबसाइट पर जाके चेक कर सकते हैं या फिर हमारे Toll Free नंबर पर भी कॉल कर सकते हैं ड्यूरिंग द वर्किंग आवर्स। हम यहाँ पर पूरी कोशिश करेंगे आपके इस तरीके के इशूज़ को रिजॉल्व करने की। ठीक है जी, सो prelims का समय नज़दीक आ रहा है, तो आपको ज़रूरत है कि जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करें, जितना ज़्यादा आपने अभी तक पढ़ा है पिछले एक साल में, उसको अपने एप्लीकेशन मोड में लाएं, उसको चेक करें कि कितना आप रिटेन कर पा रहे हैं उस पूरी नॉलेज को। तो उसी से रिलेटेड हमारी prelims टेस्ट सीरीज़ भी अवेलेबल है, हमारे वेबसाइट पे जाके उस डिटेल्स आप सारी चेक कर सकते हैं, तो ज़रूर उसको देखिए। इस टाइम ज़रूरत है कि आप अपनी प्रैक्टिस को वहाँ पर चेक कीजिए कि किस तरीके से आप परफॉर्म कर रहे हैं और कितना आपको और एफर्ट डालने की ज़रूरत है अपनी परफॉर्मेंस में। ठीक है जी, so that will be all, all the very best and have a good night.